Hello everybody, I hope all of you are doing good. I am Deepika from LearnoHub, एक ऐसा फ्री लर्निंग प्लेटफॉर्म जहां पर आप पढ़ सकते हैं physics, chemistry, maths, biology and SST absolutely for free only at LearnoHub.com. तो आज का जो सेशन है वो अगेन Force And Pressure का ही कंटिन्यूएशन सेशन है, जहां पर आज हम इस टॉपिक को खत्म करने वाले हैं। तो हमारे पास बचा है liquid pressure and atmospheric pressure और कुछ Daily life examples. तो चलो शुरू करते हैं with the remaining parts of the chapter. तो हमने देखा था कि कैसे सॉलिड्स pressure एक्सर्ट करते हैं, राइट right? तो अगर एक सॉलिड को हमने एक जगह पर रखा है तो उसका जितना वेट है ना उतना वो pressure एक्सर्ट करता है in the downward direction. But liquids के केस में भी सेम है, क्योंकि लिक्विड्स के पास भी वेट है। अब फर्क ये है कि जैसे सॉलिड सिर्फ डाउनवर्ड डायरेक्शन में Force जनरेट करते थे ना, यहाँ पर लिक्विड्स जो हैं वो सिर्फ एक डायरेक्शन में नहीं बट बहुत सारी डायरेक्शंस में, अ, pressure एक्सर्ट करते हैं, ठीक है। तो pressure क्या है? Pressure is equal to thrust per unit area, ये हमने पढ़ा है। अब अगर आप liquid ले लो, जैसे अब इस कंटेनर में एक liquid है, तो ये जो pressure है ना इस liquid का, ये हर डायरेक्शन में आपको देखने को मिलेगा, ऊपर भी, नीचे भी, साइडवेज भी, इन ऑल द डायरेक्शंस, ठीक है। अब जैसे कि हमारी बॉडी के अंदर भी एक फ्लूइड है, कौन सा फ्लूइड है? ब्लड है। तो ब्लड का भी हम, अ, एक इंस्ट्रूमेंट को लगाकर क्या हम अपना ब्लड का pressure मेजर करते हैं? एग्जैक्टली करते हैं। So because every liquid has a pressure and this pressure is exerted in all the directions, right. तो इसी को, अ, थोड़ा सा और डेप्थ में समझने के लिए हम सिंपल सिंपल एक्सपेरिमेंट्स करते हैं। सबसे पहला एक्सपेरिमेंट है, uh, a liquid exerts pressure at the bottom of its container. अब क्या करना है, एक ट्यूब लेनी है जो दोनों ही साइड से ओपन एंडेड है, ठीक है। यहाँ पर एक एंड पे हमने क्या लगा दिया, एक डिफ्लेटेड बलून लगा दिया। अब क्या करो कि उस, इस ट्यूब को हम भरना शुरू कर देंगे पानी के साथ। अब जि-, जैसे जैसे ये पानी भरता जाएगा इस ट्यूब में, ये जो बलून है ये बल्ज होता जाएगा, ये ऐसे फूलता जाएगा, राइट। तो जितना ज़्यादा पानी होगा ट्यूब में उतना ही ज़्यादा ये फूल, मतलब बल्ज होगा, और अगर हम पानी को कम कर देंगे तो ये, ये जो बल्जिंग है बलून की वो कम हो जाएगी। सो दिस मीन्स कि जब हमने यहाँ पर liquid डाला तो liquid डालने से इस liquid ने नीचे की तरफ pressure एक्सर्ट किया और ये जो डिफ्लेटेड बलून था ये बल्ज आउट हो गया, Okay, okay. The next is the liquid also exerts pressure in sideways, ठीक है, on the walls of the container. अब क्या करना है, फिर से एक ट्यूब ही लेनी है और उस ट्यूब में एक होल बनाकर वहाँ पर एक डिफ्लेटेड बलून लगा देना है। अब क्या होगा, अब यहाँ पर आप फिर से पानी भरना शुरू करोगे तो आप क्या देखोगे कि जब वो ट्यूब खाली थी तो बलून जो था वो बिल्कुल डिफ्लेटेड था, राइट, कोई फूला नहीं था। लेकिन जब हम उसमें पानी भरना शुरू कर देंगे तो यहाँ बलून की बल्जिंग जो है वो शुरू हो जाएगी। तो जैसे जैसे पानी भरते जाएँगे बलून जो है वो बल्ज आउट होता जाएगा। सो अगेन अब यहाँ पर किस तरफ को pressure एक्सर्ट हुआ है by the liquid, to, towards the sides. तो नीचे का तो हमने देख लिया था, अब साइड्स को भी ये बल्जिंग आउट होना शुरू हो गई है। The next one is a liquid exerts pressure in all the directions. बड़ा ही अच्छा एग्जाम्पल है। देखो पहले क्या करो, अब देखो हमने साइडवेज देख लिया, डाउनवर्ड देख लिया, उससे पहले एक और छोटा सा एक्सपेरिमेंट कर सकते हैं। एक बकेट लो, उस बकेट में पानी फिल कर दो। अब एक मग लो और उस मग को ना यहाँ पर नीचे की तरफ पुश करने की कोशिश करो इस पानी में। तो हम क्या देखते हैं, सबने किया होगा, ये तो एक सिंपल सा एक्सपेरिमेंट है जो हम सबने घर में किया है। तो हम क्या देखते हैं कि कोई एक ऐसी फोर्स है ना जो ऊपर की तरफ को लग रही है, मतलब ये जो, अ, मग है ना वो नीचे जा ही नहीं पा रहा है, वो ऊपर की तरफ को पुश हो रहा है बार बार। So because liquid exerts pressure in upward direction as well. Okay, and to, to conclude कि लिक्विड जो है वो हर डायरेक्शन में फोर्स अप्लाई करता है, बड़ा ही सिंपल एग्जाम्पल है। एक बलून लो, उसको हवा से भर दो और उसका जो एक एंड है ना उसको, अब जो एंड है उसको टाई कर दो। अब क्या करना है, उस बलून में थोड़ा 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 थोड़ा, अ, बहुत सारी जगह छोटे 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 होल्स लगा देने हैं एक पिन से। तो आप क्या देखोगे कि उन होल्स से पानी जो है वो निकलने लग जाएगा, राइट। क्यों? क्योंकि लिक्विड जो है वो हर डायरेक्शन में pressure को एक्सर्ट करते हैं, तो जहाँ पर भी उनको स्पेस दिखेगा वो उस तरफ से पानी जो है वो निकलना शुरू हो जाएगा। So this proof that liquid exerts pressure in all the directions. Is that clear? Okay, now coming on to the factors affecting the liquid pressure. तो दो फैक्टर्स हैं, जितनी हमने ये एक्टिविटीज पढ़ी है ना, तो इन एक्टिविटीज में हम देख रहे थे कि, अ, हम पानी, हम ट्यूब ले रहे थे और ट्यूब में पानी भर रहे थे और उससे जो हमारा डिफ्लेटेड बलून था वो फूलने लग जा रहा था, राइट। तो यहाँ पर उन्हीं के बेस्ड हमने दो फैक्टर्स बताए हैं आपको। First is the height of the liquid column, मतलब अगर ये ट्यूब है, ठीक है, ये एक ट्यूब है, मैंने यहाँ पर डिफ्लेटेड बलून लगाया है, दूसरी ट्यूब ये है, ठीक है, अब इसमें भी मैंने यहाँ पर डिफ्लेटेड बलून लगाया है, राइट। अब मैं दोनों में इक्वल अमाउंट ऑफ वाटर डाल देती हूँ, तो ये जो दोनों ही बलून है ये बल्ज आउट हो जाएँगे इक्वल अमाउंट में, मतलब एक बराबर बल्ज आउट हो जाएँगे। अब अगर मैं एक में ज़्यादा पानी भर दूं तो क्या होगा, जिसमें ज़्यादा पानी होगा वो ज़्यादा बल्ज आउट होगा। So the height of the liquid column, पहला कि इसमें लिक्विड कितना ज़्यादा है, हाइट क्या है, दूसरा इस लिक्विड की डेंसिटी क्या है, राइट। तो these are the two factors which affect the liquid pressure. तो इनको भी फिर हम अपनी Activity से ही समझते हैं। तो जब हम liquid pressure की बात कर रहे हैं, so liquid pressure increases with increase in height of the liquid column. तो बड़ा ही सिंपल सी Activity है, करना क्या है कि वो जो ओपन एंडेड हमने ट्यूब्स ली थी ना, बस वही ओपन एंडेड ट्यूब लेनी है, उसमें <clears throat> ब-, एक बलून लगा देना है, डिफ्लेटेड बलून लगा देना है। अब हम इसमें डालेंगे पानी, ठीक है। तो अब जैसे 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 हम इसमें पानी डालते जाएँगे, ये जो बलून है ना, इसकी बल्जिंग जो है वो बढ़ती जाएगी, मतलब ये, ये फूलता जाएगा एक तरह से, राइट। तो जब इसमें कम पानी होगा तो इसमें कम बल्जिंग होगी, जब हम इसमें ज़्यादा पानी ऐड कर देंगे तो इसमें जो बल्जिंग है वो भी ज़्यादा हो जाएगी। So this shows that with the increase in height of the column the liquid pressure increases. जितना ज़्यादा हाइट है कॉलम की उतना ही ज़्यादा क्या होगा, लिक्विड का pressure. ओके, एक और देखते हैं। अब एक, एक अगेन हम क्या करेंगे, एक, एक ट्यूब ले लेंगे, ठीक है। अब इस ट्यूब में ना हम दो होल्स करेंगे, एक नीचे और एक ऊपर, ओके। अब इन दोनों को ही आप एडहेसिव टेप से कवर कर दो, ओके। अब उठाओ इसको और इसको एक टेबल पे इस ब्लॉक के ऊपर रख दो, मतलब बेसिकली एक हाइट पे रख दो, राइट। तो अगर पानी गिरे भी, जब हम उन होल्स को, अ, एडहेसिव टेप को रिमूव करें तो हमें पता चले कि कैसे पानी बाहर आ रहा है। तो अब हमने ये किया। अब हम यहाँ पर इसके अंदर क्या डाल रहे हैं, पानी डाल रहे हैं। एक टिन का सिलेंडर ले लो, बड़ा ही इजी है उसमें होल्स बनाना। अब हम क्या नोटिस करेंगे कि ये एक जो नीचे होल है, एक ऊपर होल है, हमने एडहेसिव टेप को रिमूव कर दिया, तो हम देखेंगे कि जो होल नीचे है ना उससे पानी जो है वो ज़्यादा दूर जाके गिर रहा है। वहीं पर जो ऊपर है, जो होल ऊपर की तरफ है, उससे पानी जो है वो कंटेनर के पास में जाके ही गिर रहा है। So what does this show? This shows कि जैसे जैसे यहाँ पर इंक्रीज होती है हाइट, जैसे जैसे कॉलम जो है वो बढ़ता जाता है, इस केस में जैसे जैसे डेप्थ इंक्रीज हो रही है वैसे वैसे क्या हो रहा है, pressure इंक्रीज होता जा रहा है। ठीक है, सो जैसे जैसे liquid कॉलम बढ़ेगा वैसे वैसे उसका pressure क्या करेगा, liquid का pressure क्या है वो बढ़ता जाएगा। Is that clear? Okay. The next one is the liquid pressure increases with increase in density of the liquid. तो डेंसिटी क्या होती है पढ़िए हमने, मतलब वो सब्सटेंसेस जिन, अगर हमारे पास, हम हमेशा कंपैरिजन में ही इसको समझ पाएंगे कि एक ऐसा सब्सटेंस है जिसमें मॉलिक्यूल्स दूर दूर हैं और एक ऐसा है जिसमें पास पास हैं। तो जिसमें पास पास है मॉलिक्यूल्स उसको हम क्या बुलाएंगे, will call it more dense and this is going to be less dense, right? तो अगेन वही करना है, दोनों ही ओपन एंडेड ट्यूब्स लेनी है और उसके बाद वहां पर हमने बलून लगा देना है, राइट? अब क्या करेंगे हम, इन दोनों ही ट्यूब्स में हम एक में हम डालेंगे इक्वल अमाउंट ऑफ वाटर, ठीक है, जितना मान लो हमने, हमारी ट्यूब है से हंड्रेड एम एल की, तो हमने नाइन्टी एम एल वाटर डाल दिया यहाँ पर, और इस ट्यूब में हम क्या करेंगे, कॉन्सेंट्रेटेड शुगर सॉल्यूशन डालेंगे, मतलब एक ऐसा सॉल्यूशन जिसमें शुगर मिली हुई है, लेकिन वो भी हम नाइन्टी एम एल ही डालेंगे। तो जब हम दोनों को फिल करेंगे विद द liquid, तो हम देखेंगे कि वो जिसमें शुगर सॉल्यूशन था वो ज़्यादा बल्ज आउट हुआ, इवन दो दोनों का जो वॉल्यूम है लिक्विड्स का वो सेम है ट्यूब में। क्यों? क्योंकि जितना ज़्यादा कॉन्सेंट्रेटेड होता है liquid उतना ही ज़्यादा वो pressure एग्जर्ट करता है, ठीक है। So liquid pressure increases with increase in the density of the liquid. तो जितना डेंस होगा उतना ही ज़्यादा उसका pressure होगा liquid का। Is that clear? तो ये सारे एक्सपेरिमेंट्स आपको समझ आए हैं। These are important for you to understand क्योंकि एग्जाम में इनके ऊपर आपको क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं। तो अगर कोई डाउट हो तो आप आस्क क्वेश्चन सेक्शन में पूछ सकते हो, और अगर फिर भी आपके डाउट्स नहीं क्लियर हो पा रहे हैं, आपको पास में साथ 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 बैठ के अगर आपको डाउट्स क्लियर करने हैं तो आपको क्या करना पड़ेगा, आपको स्वयं क्लास बुक करनी पड़ेगी। ओके, चलो आगे बढ़ते हैं। Now the consequences of the liquid pressure. Liquid pressure के क्या कॉन्सिक्वेंसेस रहते हैं, एक बहुत ही अच्छा एग्जाम्पल है तो उसको समझते हैं। तो एक कॉन्सिक्वेंस है liquid pressure का, राइट? तो उसमें ना जब हम डैम देखते हैं तो जब डैम बनता है ना तो डैम की जो नीचे वाली वॉल होती है वो ज़्यादा थिक होती है। सो जैसे जैसे हम नीचे की तरफ जाते जाएंगे इस वॉल की थिकनेस बढ़ती जाएगी। क्यों?
क्योंकि नीचे ज़्यादा pressure होता है। तो बेसिकली होता क्या है कि जैसे जैसे वाटर कॉलम बढ़ता जाएगा pressure बढ़ता जाएगा liquid का, ठीक है। तो जितना नीचे होगा पानी उतना ज़्यादा उसका pressure होगा, correct. So pressure increases in the downward direction. तो इसीलिए जो वॉल्स होती हैं डैम की वो ऊपर, अ, उनकी विड्थ कम होती है और जैसे जैसे वो नीचे को जाती जाती हैं उनकी जो विड्थ है वो बढ़ती जाती है to overcome that pressure. All right, okay, so the next is some extra bites for you. तो अगर मान लो आपको एक liquid दिया है और आपको कुछ ऐसा एक सेटअप दिया है जिसमें एक ट्यूब है, उससे बड़े सारे कंटेनर्स कनेक्टेड हैं जिनका अलग-अलग वॉल्यूम है, तो अगर आप इसमें पानी डालोगे ना तो आप देखोगे कि सब में पानी का जो लेवल है ना वो सेम ही रहेगा। So liquid seeks its own level, although the volume of water in all these is different, but they are at the same volume, sorry, same level. The water is at same level in all the tubes, right? दूसरा, buoyant force और upthrust. तो जैसे जैसे, अ, मतलब अगर आप एक, आप एक कोई भी आप एक बॉल ले लो, आप उसको नीचे की तरफ पुश करो, ठीक है, तो आप ऊपर से force लगा रहे हो नीचे की तरफ, लेकिन आप, आप फील करोगे कि वो जो बॉल है ना वो ऊपर की तरफ आ रही है। क्यों? क्योंकि नीचे से एक force जिसे हम बायंट force बुलाते हैं या अपथ्रस्ट बुलाते हैं, ऊपर की तरफ को थ्रस्ट, वर्टिकल डायरेक्शन में ऊपर की तरफ को। What is thrust? Thrust is a perpendicular force acting, uh, on the surface, ठीक है। लेकिन ये force जो है ये नीचे को नहीं, ये ऊपर की तरफ को है, तो इसे हम क्या बुलाते हैं? Upthrust. Third is at the, at any point inside the sea or ocean is much greater than its surface. तो pressure जो है, सी डाइवर्स को आपने देखा होगा कुछ ऐसे वो, अ, सूट्स पहनते हैं, राइट। तो इन सूट्स को पहनने का मतलब क्या है, क्योंकि उनको सी में जाना होता है, तो जैसे जैसे वो सी में नीचे को जाएंगे वैसे वैसे pressure बढ़ेगा, तो उस pressure को ओवरकम करने के लिए they wear these suits, right. तो जैसे हम डैम की बात कर रहे थे कि नीचे pressure ज़्यादा होता है, जैसे जैसे liquid की हाइट बढ़ती जाएगी pressure नीचे की तरफ को ज़्यादा बढ़ता जाएगा। So same is the case in, uh, in seas and oceans also. Okay, so I hope this is clear. Now coming on to the atmospheric pressure, do you know कि आपके सिर के ऊपर बहुत सारा pressure पड़ रहा है, ये एटमॉस्फेयर बहुत सारा pressure डाल रहा है? नहीं पता है तो आज ज़रूर पता चल जाएगा। तो अब आप यहाँ पर देखोगे ना तो एटमॉस्फेयर भी हमारे ऊपर एक pressure एक्सर्ट कर रहा है। तो क्या आपको ये pressure फील होता है? नहीं होता है। क्यों नहीं होता है वो भी बताऊंगी। तो हमारा जो एटमॉस्फेयर है, जैसे सॉलिड्स pressure एक्सर्ट करते हैं, लिक्विड्स pressure एक्सर्ट करते हैं, वैसे ही गैसेस भी pressure एक्सर्ट करती हैं और ये pressure जो है वो atmospheric pressure कहलाता है। मतलब जो एटमॉस्फेयर का pressure है that is called as atmospheric pressure. And what is it? It is the thrust on unit area of earth surface due to the column of air. तो जो हमारा, हमारा जो एटमॉस्फेयर है ना, तो ये है अराउंड 200 किलोमीटर्स, ठीक है। तो 200 किलोमीटर्स का अर्थ के अराउंड एक एटमॉस्फेयर है। ये जो एटमॉस्फेयर है ये अर्थ के ऊपर एक pressure क्रिएट करता है, ठीक है। कितना pressure क्रिएट करता है? अगेन वर्टिकल डायरेक्शन में करता है ऑन द यूनिट एरिया, ठीक है। एक छोटे-छोटे एरिया की अगर हम बात करें, so the thrust, uh, on unit area of earth surface due to the air column is called as atmospheric pressure. And do you know how much is, is that pressure? So this pressure is 10 raised to the power 5 Newton per meter square. So this is the atmospheric pressure, ठीक है। तो अगर थ्रस्ट की अगर हम बात करते हैं तो ये जो थ्रस्ट है, this is around, how much is the thrust? It is 1 lakh Newton, ठीक है। 1 लाख न्यूटन की जो थ्रस्ट है ये 1 मीटर स्क्वायर के सरफेस पे एक्ट कर रही है या 1 metre square surface of an object पे एक्ट कर रही है। तो हमारा अगर हम ह्यूमन बॉडी की बात करें तो ह्यूमन बॉडी का जो, अ, सरफेस एरिया होता है that is around two, uh, 2 metre square, right. तो इसके ऊपर भी क्या हो रहा है, एक थ्रस्ट एक्ट हो रही है। कितनी हो रही है? सिंपली मल्टीप्लाई दिस बाय 2, तो आपके ऊपर 2 लाख न्यूटन की फोर्स लगा रहा है एटमॉस्फेयर की। आपको फील हुई? नहीं हुई। क्यों नहीं हुई? तो आपकी बॉडी में वेन्स हैं, है ना। तो वेन्स जो है ना, ये वेन्स भी एक pressure एक्सर्ट करती है। जो ब्लड है ना अंदर, वो भी एक pressure एक्सर्ट कर रहा है। So this pressure gets balanced, right. तो जो हमारी बॉडी के अंदर का pressure है और जो ऊपर से हमारे ऊपर pressure आ रहा है वो बैलेंस हो जा रहा है, इसलिए हमें ये कोई सा भी pressure फील नहीं हो रहा है। दोनों ही जो प्रेशर्स हैं वो नल हो जा रहे हैं, right. So this is the atmospheric pressure. Now coming on to the activities. Simple सी एक Activity है, एक ग्लास लेना है, उसको पूरा ऊपर तक पानी से भरना है और अब उसके ऊपर एक पोस्ट कार्ड रख देना है। और पोस्ट कार्ड रखने के बाद अब उसको धीरे धीरे उल्टा करना है। तो आप क्या देखोगे कि पोस्ट कार्ड तो गिरा ही नहीं, ऑल्दो यहाँ पर इतना सारा पानी था, पानी जो था वो अपना pressure एक्सर्ट कर रहा था, लेकिन फिर भी पोस्ट कार्ड नहीं गिरा। क्यों? क्योंकि ऑपोजिट डायरेक्शन से, अब नीचे वाली डायरेक्शन से atmospheric pressure एक्ट कर रहा है और ये जो pressure है ये वाटर के pressure को बैलेंस कर रहा है और कार्ड जो है वो अपनी जगह से नहीं हिल रहा है, वो वहाँ का वहीं रह रहा है, right. So this is one of the simplest activity that we can do. तो फिर करें इस सिंपल से एक्सपेरिमेंट को। तो मैंने क्या किया है, सेफ्टी से एक बोल ले लिया है ताकि मेरे टेबल पे पानी स्पिल ना हो जाए। मैंने यहाँ पर भर दिया है एक ग्लास पानी, ठीक है, और ऊपर मैंने लगा दिया है ये पोस्ट कार्ड। ओके, तो अब मैं क्या करूँगी, अब मैं इसको ऐसे उल्टा करूँगी, राइट। अब मैं हाथ हटाऊं तो मैं धीरे धीरे अपना हाथ हटा रही हूँ and see the magic, right. तो यहाँ पर क्या हो रहा है कि liquid तो pressure एक्सर्ट कर रहा है, लेकिन नीचे से pressure कौन एक्सर्ट कर रहा है, एटमॉस्फेयर, जिसकी वजह से ये पोस्ट कार्ड अपनी जगह से नहीं हिल रहा है। सो, हुआ ना मैजिक। तो आपको आप समझ आया, आप भी आराम से कर सकते हो, बहुत ही सिंपल सा ट्रिक है। The next activity is again very simple. एक टिन कैन लेना है और उसको जिसका एयर टाइट कंटेनर हो, राइट right? तो अब इसके अंदर हम पानी डाल देंगे and we will put it on a burner और इसको हम पानी को अंदर गर्म होने देंगे। बस यहाँ पर टिन कैन से थोड़ा सा स्पेस बनाएंगे जिससे ये जो स्टीम है, जब पानी बॉईल हो रहा है ना, तो जो स्टीम है वो बाहर निकलती रहे, राइट। तो अब हम यहाँ पर क्या देखेंगे कि एक एयर pressure है जो एक्सर्ट हो रहा है इस टिन कैन के ऊपर बाहर की तरफ से, वहीं पर अंदर भी क्योंकि वेपर्स है, अंदर भी हवा है, तो अंदर भी एक pressure है, तो इक्वल अमाउंट ऑफ pressure बना हुआ है बाहर और अंदर की तरफ। अब क्या होगा, अब जब ये पानी बॉयल होना शुरू हो गया, अब इसको हम ऐसे ही छोड़ देंगे and now what we will do is we will put this container, ये जो टिन कैन है इसको हम पानी में डाल देंगे, पानी के टब में, और ऊपर से हम ठंडा ठंडा पानी डालेंगे। तो क्या होगा, तो यहाँ पर जितनी भी स्टीम थी वो कंडेंस हो जाएगी और वो वापस क्या बन जाएगी, हमने पढ़ा है क्लास सिक्स में, हमने इस क्लास में भी पढ़ा है, तो जो गैस है वो liquid बन जाएगी। तो यहाँ पर क्या हो जाएगी, कंडेंसेशन। तो यहाँ पर कंडेंसेशन हो जाएगी। अब पानी जब यहाँ पर आएगा, बाहर से एयर pressure जाएगा अंदर की तरफ, राइट, तो यहाँ पर जो अंदर हवा थी ना वो कंडेंस हो गई है, वो वापस से liquid बन गया है। तो अंदर pressure कम है, बाहर pressure ज़्यादा है, इसकी वजह से बाहर के pressure ज़्यादा होने की वजह से ये जो कैन है ना, ये क्या हो जाएगा, ये ये अंदर की तरफ को बेंड हो जाएगा। सो दिस शोज कि ज़्यादा pressure होने की वजह से, atmospheric pressure ज़्यादा होने की वजह से जो टिन कैन है वो क्या हो गया, क्रश हो गया। ठीक है, सो आई होप आपको ये भी Activity समझ आई है। Now coming on to the next, that is the standard value of atmospheric pressure. The standard, बस इसको ऐसे याद रख लेना, the standard at sea level on earth surface the atmospheric pressure is 76 सेंटीमीटर, ठीक है, या फिर millimetre of mercury column, right.
760.
और this 76 centimetre of mercury column is equal to 1 atmosphere और it is equal to 1.013 into 10 raised to the power 5 pascal. So this is the standard value of atmospheric pressure, right. अब हम बचते हैं क्या करने के लिए, अब हम कुछ डेली लाइफ एग्जांपल्स यूज करेंगे जहां पर हम देखेंगे कि अगर एयर प्रेशर बढ़ जाता है या फिर liquid pressure बढ़ जाता है तो क्या होता है। तो वही चीज़ें जो हम डे टू डे लाइफ में एक्सपीरियंस करते हैं ना, बस उन्हीं की बात करेंगे। So let us see some daily life examples. The first one is sucking drink with the straw. तो जब हम स्ट्रॉ से जूस पीते हैं तो क्या होता है, तो उस स्ट्रॉ में जितनी भी हवा होती है ना वो हम सक कर लेते हैं अपनी लंग्स के अंदर। अब क्या होता है, वहां पर उस स्ट्रॉ के अंदर प्रेशर कम हो जाता है और हम वो जो liquid है वो पुश हो जाता है, पुल हो जाता है into the straw, and this is how we are able to draw the, uh, drink into the straw, right. दूसरा है ब-, uh, blowing air in the balloon. अब क्या होता है, बलून हवा भरनी है भाई, बर्थडे पार्टी है तो बलून फिल करने हैं, तो हम क्या करते हैं, हम या तो माउथ से या तो पंप से हवा फिल करते हैं इनटू द बलून। तो जब बलून में हवा भरती है तो वो जो हवा है ना वो उस बलून की वॉल्स पे प्रेशर एक्सर्ट करती है और बलून जो है वो एकदम फूलने लग जाता है, right. So I hope these two are clear to you. The next one is the ink filled into the fountain pen. तो पहले, अब तो ऐसा नहीं होता, लेकिन पहले हम जब हमारा टाइम था तो हमें इंक पेन से लिखने के लिए बोला जाता था, तो ऐसे एक इंक जार आता था और पेन आता था, तो हम उस पेन में ना उस पेन को पीछे से प्रेस करते थे और जब हम उसको रिलीज करते थे तो क्या होता था, ये इंक जो है वो हमारे पेन के उस ट्यूब के अंदर आ जाती थी। क्यों आती थी? क्योंकि जब हम इसको प्रेस करते थे तो अंदर वॉल्यूम भी कम होता था, अंदर प्रेशर भी कम होता था, ठीक है, तो, अ, अ, बढ़ जाता था पता प्रेशर, और यहाँ पर Atmospheric Pressure एक्ट करता था और जो liquid है वो इस ट्यूब के अंदर चला जाता है, right. The next is water drawn by the water pump. Again, तो जब हम वाटर पंप से पानी ड्रॉ कर रहे होते हैं, ठीक है, पानी ऊपर की तरफ ला रहे होते हैं, तो यहाँ पर भी Atmospheric Pressure एक्ट करता है, ठीक है, Atmospheric Pressure, जिसकी वजह से पानी जो है वो ऊपर की तरफ इन पाइप्स में चला जाता है। The next is syringe filled with liquid. तो आपने कभी देखा होगा डॉक्टर्स को ऐसे सिरिंज को फिल करते हुए। तो यहाँ पर जब इस पंप को रिलीज किया जाता है तो ये liquid भरना शुरू हो जाता है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर भी Atmospheric Pressure एक्ट करता है जो इस liquid को सिरिंज के अंदर पुश करता है।
Then rubber suckers used in kitchens and washrooms. तो ऐसे कुछ सकर्स होते हैं और इनको कोई आपको ड्रिल या होल करने की जरूरत नहीं पड़ती, आप डायरेक्टली जाके इनको क्या कर देते हो, दीवार पे लगा देते हो। तो ये यहाँ पर वैक्यूम क्रिएट हो गया है और यहाँ पर क्या हो रहा है, Atmospheric Pressure एक्ट कर रहा है। सिर्फ Atmospheric Pressure की वजह से ये जो, अ, सकर्स हैं ये अपनी जगह से मूव नहीं करते और आप आराम से अपनी क्रॉकरी जो है इसमें लगा सकते हो। Next one is taking out oil from oil tin. Again अगर एक ही होल होगा तो ऑयल को निकालना मुश्किल होगा, लेकिन अगर मान लो इस ऑयल कैन में आप दो होल कर देते हो तो इस पर्टिकुलर, अ, कैन में Atmospheric Pressure बढ़ जाने की वजह से अब जो ऑयल है वो आराम से ऑयल टिन से बाहर आ जाएगा। The next is lizards are able to move on the wall. तो अगेन वो अपने हाथों को एक सकर की तरह यूज करती है और पीछे से Atmospheric Pressure एक्ट करता है and that is why they are able to move easily on the walls. Okay, एक एडहेसिव Force रहती है वो एक तरह से। The next one is astronauts and mountaineers, they wear the swim, uh, swimsuit नहीं, they wear special suits, right? तो क्यों? क्योंकि जैसे जैसे हम ऊपर जाते हैं वैसे वैसे pressure डिक्रीज होता जाता है। अब क्योंकि pressure डिक्रीज हो रहा है तो क्या होगा, तो हमारी बॉडी पे इफेक्ट पड़ेगा। तो उस pressure को मेंटेन करने के लिए एस्ट्रोनॉट्स और माउंटेनियर स्पेशल सूट्स पहनते हैं ताकि उस pressure को मेंटेन कर सके। अब क्या होता है कि जब वो pressure मेंटेन नहीं होता है तो हमारा इंटरनल टेम्परेचर, इंटरनल pressure बढ़ जाता है। इंटरनल pressure मतलब जो हमारी वेन्स में हमने बात की थी ना कि वेन्स में भी pressure है और एटमॉस्फेयर का ही pressure है, दोनों एक दूसरे को बैलेंस करते हैं, इसलिए हमें ये pressure फील नहीं होता है। तो जब Atmospheric Pressure कम होता है, हमारी बॉडी में वेन्स का pressure बढ़ जाता है, उस टाइम पर हमें नोज ब्लीडिंग जैसे सिचुएशंस देखने को मिलती हैं और ये देखने को ही हाई ऑल्टीट्यूड्स में मिलती हैं जहाँ पर Atmospheric Pressure कम होता है। ठीक है, तो यहाँ पर Atmospheric Pressure जो है वो कम होता है। Fine, so I hope the applications, the daily life applications examples are clear to you. So this was all from our today's session. I hope you enjoyed it. I hope you understood the concepts. Examples को ज़रूर याद रखना, इनके ऊपर ही questions आते हैं. So I'll see you next time with the next video. Till then you all take care and as you all know, LearnoHub मतलब free है पर best है.